C.I.E.T. N.C.E.R.T. के जरिए पेश है सफ़ा नंबर बहत्तर, सबक दस, नजम हवा, नजम निगार, शफिय उद्दीन नईयर अजब ठंडी ठंडी हवा चल रही है, ये गर्मी में पंके हमें चल रही है, है इनसान हैवान की जाँ इसी से, फलों और फूलों की सब शान इसी से, हवा ही ना होती, तो फिर क्या धरा था, इधर सांस रुकता, उधर दम फना था, हमारे लिए और बागों में जाकर, ये लाई है फूलों की खुश्बू उड़ाकर, समंदर से आई तो सौगात लाई, मिटाने को गर्मी के बरसात लाई, जरा देर में था नगर सारा जल्थल, हरे हो गए, अब तो जंगल के जंगल, हवा देखिये गर बिगड़ने पे आए, तो रहते नहीं शहर बस्ती सराए, गरश्ती हुई आती है संसनाती, हर एक चीज को तोड़ती और गिराती, किसी की कहीं आख में खाक जूंकी, किसी की कहीं ले गई सर की टोपी, उखाड़े कहीं पेड़ ऐसा जंजोड़ा, कहीं घर पे छप्पर का तिनका न चोड़ा, समंदर की मौजों को ऐसा उच्छाला, कि पानी का बस बन गया एक हिमाला, जहाजों के ऐसे परख्चे उड़ाए, कि जाकर समंदर की तह में समाए, अजब शेह नयर, जहां में हवा भी, कि नैमत भी कहिए, इसे और बला भी, शफिव दीन नयर, सफ़ा नंबर चोहत्तर, मश्क, लव्ज और मानी, शान, इजज़त, बढ़ाई, सांस रुकना, मुहावरा, सांस पूरी तरह ना आना, दम फना होना, मुहावरा, जान निकलना, मर जाना, सौगात, तोहफा, जल थल, इतनी बारिश होना के हर तरफ पान खाक जूंकना, मिट्टी या धूल डालना, परख्चे, पुर्जे, टुकडे, तह, निचला हिस्सा, तली, सतह, शै, चीज, नयर, नहायत चमकदार सितारा, नेमत, मालो दौलत, बला, मुसीबत, गौर कीजिए, हवा के बगएर इनसान और हैवान जिन्दा नहीं रह सकते, इसलिए हवा को इनसान और हैवान की जान कहा गया है, हवा ही नहोती, तो फिर क्या धरा था, इधर सांस रुखता, उधर दम फना था, लव्ज सांस, मुजक्कर और मुअननस दोनों तरह बोला जाता है सफा नमबर 75 सोचिए, बताईए और लिखिए एक, गर्मी में ठंडी हवा के चलने से कैसा महसूस होता है दो, हवा को इनसान और हैवान की जान क्यूं कहा गया है तीन, हवा समंदर से क्या सौगात लाती है चार, हवा जब घुस्से में होती है तो क्या होता है इन मिसरों को दिये गए लवजों से पूरा कीजिए तिनका, नगर, जान, समंदर, परख्चे, फूलों एक, है इनसान हैवान की खाली जगा इसी से दो, ये लाई है खाली जगा की खुश्बू उडाकर तीन, जरा देर में था खाली जगा सारा जल्थल चार, कहीं घर पे छप्पर का खाली जगा न छोड़ा पांच, जहाजों के ऐसे खाली जगा उडाए छे, के जाकर खाली जगा की तह में समाए इन मुहावरों की मतलब बताईए और जुमलों में इस्तेमाल कीचिए सांस रुकना, दमफना होना, परख्चे उडाना, खाक जूकना सफ़ा नंबर 76, नजम से ऐसे अलफाज तलाश करके लिखिए जिन में फ, ख, छ, ज, भ, ठ, ठ का इस्तेमाल किया गया है मिसाल के तौर पर, पे, नून, काफ, दो चश्मी है, बढ़ी ये, पंखे यहां कुछ मिस्रे दिये गए है, हर मिस्रे में एक तस्वीर है, उन तस्वीरों की मदद से मिस्रों को पूरा कीजिए एक, ये गर्मी में हमें जल रही है, इस मिस्रे में पंखे की तस्वीर दी गई है 2. और की सब शां इसी से इस मिस्रे में फल और फूल की तस्वीर दी गई है 3. किसी की कहीं में खाक जूंकी इस मिस्रे में आँख की तस्वीर दी गई है सफ़ा नमबर 77 4. किसी की कहीं ले गई सर की यहां एक टोपी की तस्वीर दी गई है पांच, उखाडे कहीं ऐसा जन्जोडा, इस मिस्रे में एक पेड़ की तस्वीर दी गई है छे, कहीं पेचपर का तिनका न छोड़ा, इस मिस्रे में एक घर की तस्वीर दी गई है साथ, के ऐसे परख्चे उड़ाए, इस मिस्रे में हवाई जहास की तस्वीर दी गई है सफ़ा नंबर 78, नजम में जो अलफाज इस्तेमाल हुए हैं, उनके गिर्द दाइरा बनाईए कहानी, जान, पहाड, गर्मी, गरीब, नेकी, शान सफर, बरसाथ, सांस, मदद, खाक, जहाज, जमीन जंगल, सोगात, नर्म, समंदर, दुनिया, काम, उच्छाला दीगर लफजों के नीचे उनके मुतजात लिखिए इनसान, गर्मी, देर, बुरा, साफ, बहार, आसमान, खुशी बताईए, ये मिस्रे सही हैं या गलत अजब ठंडी ठंडी हवा बह रही है हरे हो गए अब तो जंगल के जंगल किसी की कहीं आख में खाक डाली के पानी का बस बन गया एक हिमाला गरश्ती हुई, जाती है संसनाती यहां कुछ तस्वीरे दी गई हैं, इन तस्वीरों पर दो-दो जुमले लिखिए तस्वीर में एक पंखा दिखाया गया है सफ़ा नंबर 89 दूसरी तस्वीर में हवाई जहास दिखाया गया है और तीसरी तस्वीर एक बाख की है ये अलफाज जिन मिस्रों में इस्तेमाल हुए हैं उन मिस्रों को लिखिए इस नजम को सामने रखकर हवा की पांच खुसूसियात लिखिए इसी के साथ ये सबक यहीं पर खत्म हुआ समय रिकॉर्डिस्ट बतिलैंग लिंग्डो समय फनकार परवेज गोहर और शिमायला परवेज एडिटिंग हिदायतकार और तखलीककार विमलेश चौधरी पेशकरदा CIET NCERT नई दिल्ली भारत